नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम में से हर व्यक्ति अपने जीवन में अपार धन कमाना चाहता है, बहुत अधिक अमीर बनना चाहता है और वो चाहता है कि उसके पास पैसा बेशुमार हो ताकि वो अपनी हर ज़रूरत, हर सुख, हर सुविधा को पूरा कर सके। लेकिन कहीं ना कहीं पैसे को लेकर हमारे मन में अलग-अलग अवधारणाएं हैं। अगर हम पैसे के मनोविज्ञान को समझ लें तो शायद हम बेहतर तरीके से पैसा कमाने में सक्षम हो जाएंगे। इसीलिए ज़रूरी है पैसे के मनोविज्ञान को समझने की। एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मान लीजिए आप एक मार्केट में जा रहे हैं और आपके पास एक बैग है और बैग में कुछ पैसा है। वहीं पर एक आदमी आकर आपको गन दिखाता है और कहता है अगर तुमने मुझे पैसों का बैग मुझे नहीं दिया तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। तो आप ऐसे में क्या करेंगे? आप पैसे को बचाएंगे या अपनी लाइफ को बचाएंगे? ऑब्वियसली आप अपनी लाइफ को बचाएंगे। यही बात समझना बहुत ज़रूरी है कि गन पॉइंट आने के बाद आप अपनी लाइफ को बचाने को प्रायोरिटी देते हैं, लेकिन अगर आप पैसे और अपनी लाइफ में पहली प्रायोरिटी अपनी लाइफ को देते हैं, उसको बेहतर बनाते हैं, स्वस्थ जीवन जीते हैं, तभी आप पैसा कमा पाएंगे और पैसे का भरपूर इस्तेमाल कर पाएंगे। आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि कोई पैसा लेकर अपने साथ ऊपर जाने वाला नहीं है। इसका मतलब जब तक आप इस जीवन में हैं आपको अपने पैसे को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना है और वो केवल तभी संभव है जब आप स्वस्थ होंगे। इसीलिए जीवन की सबसे पहली प्राथमिकता ना आपका स्वास्थ्य होना चाहिए। आप बेहतर स्वास्थ्य में होंगे तो आप पैसे का सही लुत्फ उठा पाएंगे। तो आज हम पैसे के मनोविज्ञान के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले change your relationship with money. Friends, ये कहती है ना कि पैसे को लेकर अलग-अलग व्यक्ति का अलग-अलग मन में अलग-अलग अवधारणाएं हैं। कुछ लोग कहते हैं कि पैसा बहुत गलत होता है ज़्यादा होना, या पैसा तो दो नंबर से कमाया जाता है, या पैसा आने के बाद लोग खराब हो जाते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं, घमंडी हो जाते हैं, या पैसा आने के बाद लोग अय्याश हो जाते हैं, या पैसा कमाने के लिए बहुत सारे गलत काम करने पड़ते हैं। किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपके मन में नेगेटिव भावना है ना, तो उस तरह की चीज़ों को आप आकर्षित नहीं कर सकते। इस बात को अपने फ्रेंड सर्कल में देख लीजिए, जिस फ्रेंड को आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं उससे आपका रिलेशन बहुत बेहतर होता है, लेकिन जिसके प्रति आपके मन में नेगेटिविटी भरी हुई है, गलत अवधारणाएं भरी हुई हैं, ना आप उसको पसंद करते हैं और ना ही वो आपको पसंद करता है। इसीलिए पैसों का मनोविज्ञान ये कहता है कि पैसों के बारे में अपना माइंडसेट चेंज करें। सबसे पहले बात जानें कि पैसा मेहनत से कमाया जा सकता है, पैसा सुख, शांति, समृद्धि के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, पैसा दूसरों के भले के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, और यदि सही तरीके से पैसा कमाया जाए तो आप अपने जीवन में हर वो सुख प्राप्त कर सकते हैं जिसको पैसे से खरीदा जा सकता है। इसीलिए ज़रूरत है पैसे के प्रति अपने मन में पॉजिटिव माइंडसेट रखना कि पैसा एक बेहतर चीज़ है, अच्छे लोग पैसा कमाते हैं, ईमानदारी से भी पैसा कमाया जा सकता है और पैसा आपको सब कुछ दे सकता है।
And the next that is combine your growth and your money growth. Friends, अगर आप एक ही तरीके से लगातार मेहनत करते रहेंगे तो आपको एक ही तरह के रिजल्ट प्राप्त होंगे। इसलिए ज़रूरत है अपनी योग्यता में निरंतर इजाफा करने की, नई नई चीज़ों को सीखने की, नई चीज़ों को समझने की और उसके बाद उसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करके अपने सोर्स ऑफ इनकम को बढ़ाने की। कई बार लोग अपना सोर्स ऑफ अर्निंग तो बढ़ा लेते हैं, लेकिन अपने पैसे को केवल एक जगह इकट्ठा करते रहते हैं, जोड़ते रहते हैं, मतलब आपकी मनी को भी अपनी ग्रोथ की पॉसिबिलिटी के लिए नहीं लगाते हैं। इसीलिए ज़रूरत है इस बात को समझने की कि आपकी ग्रोथ और आपके पैसे की ग्रोथ जब होगी जब दोनों ही एक साथ कॉम्बिनेशन में बढ़ेंगे। मतलब आप अपनी योग्यता का इजाफा भी करें और अपने पैसे को ऐसी जगह निवेश करें जहां पैसे से पैसा कमाया जा सके। मतलब let your money work for you. और जब आप अपने पैसे को अपने लिए काम पर लगाते हैं तो आपका पैसा भी आपके लिए काम करता है। जैसे आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करें, आप एफडी करें, आप सेविंग करें, बैंक में इन्वेस्ट करें, साथ-साथ ऐसी एसेट्स खरीदें जो एप्रिशिएटिंग एसेट्स होती हैं, तो यहाँ पर आपका पैसा बढ़ने की संभावनाएं बहुत अधिक होती हैं। इसीलिए अपनी ग्रोथ के साथ-साथ अपने पैसे की ग्रोथ पर जरूर ध्यान दें। And the next that is know the real fact, money can't buy happiness. ये स्टेटमेंट आपने कई बार सुनी होगी कि पैसे से खुशियां नहीं खरीदी जा सकती, लेकिन इस बात पर निर्भर करता है कि पैसे की जो क्वांटिटी है वो आपके पास कितनी है। क्या आपके पास भरपूर पैसा है, बेशुमार पैसा है, तो आप ऐसी चीज़ों की चाहत करेंगे जिसको पैसे से नहीं केवल अपनी योग्यता के आधार पर खरीदा जा सकता है। लेकिन अगर आपके पास पैसे की बहुत अधिक शॉर्टेज है तो आप ऐसी चीज़ों का चयन करेंगे जो पैसे से खरीदी जा सकती है। इसलिए डेफिनेशन ना हमेशा ठीक नहीं होती, ये बात सही भी है और ये बात गलत भी। ये डिपेंड करता है कि आपके पास पैसे की कितनी मात्रा है और किस तरह की खुशी आप चाहते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको पैसे के माध्यम से आप खरीद सकते हैं और अपनी खुशी में इजाफा कर सकते हैं। इसीलिए आप ये ज़रूर निश्चय करें कि आप कितना पैसा कमाना चाहते हैं, कितनी समय अवधि में कमाना चाहते हैं। And the next that is make your ten year goal. Friends, हम में से बहुत सारे लोग ना बिना किसी लक्ष्य के अपना जीवन जी रहे हैं। मैं आपसे कहता हूं कि क्या आप एक ऐसी बस में बैठने के लिए तैयार हैं जिसके बाहर एक प्लेट नहीं लगी कि ये बस का नंबर क्या है और ये बस कहाँ जाना चाहती है? नहीं ना। अगर 5-10 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए भी आप ऐसी बस में तर बैठने के लिए तैयार नहीं हैं जिसका ये नहीं पता कि वो कहाँ जाने वाली है, तो आप अपनी लाइफ ऐसे कैसे जी सकते हैं बिना किसी लक्ष्य के, बिना किसी ध्येय के, बिना किसी लक्ष्य के निर्धारण के। इसीलिए अपने 10 ईयर का गोल जरूर बनाएं और 10 ईयर के गोल को जब आप 10 से डिवाइड करेंगे तो एवरी ईयर का क्या गोल होना चाहिए ये निर्धारित करें। हर साल को जब 12 महीने से डिवाइड करेंगे तो हर महीने का क्या गोल होना चाहिए, हर हफ्ते का क्या गोल होना चाहिए और रोजाना कौन-कौन से ऐसे छोटे स्टेप्स आपको लेने हैं जिससे आप अगले 10 वर्ष में अपने गंतव्य स्थान तक आसानी से पहुंच सकें, ये निर्धारित जरूर करें। And the next, calculate your net worth. Friends, बहुत सारे लोगों को ना अपनी नेटवर्थ नहीं पता होती।
वो कहते हैं हम तो इतने बड़े ही नहीं हैं, हम तो इतने अमीर नहीं हैं, हमारे पास इतनी संपत्ति नहीं है कि हम अपनी नेटवर्थ कैलकुलेट करें। तो आपको ज़रूरत है अपनी नेटवर्थ को कैलकुलेट करने की। अभी नेटवर्थ कैसे कैलकुलेट करते हैं? आपके पास आपके जीवन में जितनी भी संपत्ति है उन सभी संपत्तियों को एक तरफ लिखें और कितनी देनदारियां हैं वो सब एक तरफ लिखें और दोनों के डिफरेंस को चेक करें कि वास्तविकता में आपके पास एक्चुअल संपत्ति कितनी है, आपकी नेटवर्थ कितनी है, आपकी टोटल एसेट्स कितनी हैं, जिनको यदि किसी कंडीशन में बेचना पड़े तो आपको कितना पैसा मिल सकता है या उसकी कितना मूल्यांकन किया जा सकता है। इससे आपको पता लगेगा कि वर्तमान में आपकी नेटवर्थ कितनी है, अगले पाँच साल में, अगले दस साल में आप कितनी नेटवर्थ इकट्ठा करना चाहते हैं, उसके आधार पर आप अपने गोल आसानी से बना सकते हैं। इसलिए अपनी नेटवर्थ को जरूर कैलकुलेट करें। नो योर रियल वेल्थ। आपको यह पता होना चाहिए कि आपकी एक्चुअल वेल्थ कितनी है। और फ्रेंड्स, एक्चुअल वेल्थ का मतलब है कि सभी लाइबिलिटीज को छोड़कर कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपके जीवन में एक वैल्यू रखती हैं। अपनी रियल वेल्थ को ज़रूर कैलकुलेट करें, जिससे आपको ये पता चलेगा कि आप अपनी वेल्थ को कैसे बढ़ा सकते हैं और बढ़ाने के लिए कौन-कौन से स्टेप्स आपको लेने होंगे। उसके बाद next, calculate your actual per hour income. Friends, बहुत सारे लोग ना जो मंथली सैलरी के हिसाब से जॉब करते हैं वो तो आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं कि उनकी सैलरी डिवाइड बाय थर्टी तो आ गया उनका पर डे का कॉस्ट, और पर डे की कॉस्ट में नंबर ऑफ आवर से डिवाइड करेंगे तो आ गया उनका पर आवर कॉस्ट। लेकिन बहुत सारे लोग प्रोफेशनल होते हैं, वहां पर वो सिंगल टाइम में ही एक बड़ा अमाउंट ले लेते हैं और उनको लगता है कि वही उनकी इनकम का सोर्स है। आइए इस बात को एक एग्जाम्पल के रूप में समझ लेते हैं। मान लीजिए एक प्रोफेशनल को एक काम करने के एक घंटे के ढाई लाख रुपए मिलते हैं, पर वो ढाई लाख उसको पूरे महीने में एक बार मिले, तो वो ये नहीं कह सकता कि मेरी जो, अ, कॉस्ट है या जो मेरी वर्किंग आवर की कॉस्ट है वो ढाई लाख रुपए है। यहाँ पर तीस दिन में पाँच दिन का हॉलीडे मान लेते हैं तो बाकी बचे पच्चीस दिन, तो पर डे जो उसकी कॉस्ट है वो कितनी है, ढाई लाख डिवाइड बाय पच्चीस, मतलब टेन थाउजेंड रुपी पर डे। और अगर वो एक दिन में दस घंटे काम करता है तो उसकी पर आवर कॉस्ट हो गई वन थाउजेंड। लेकिन वो प्रोफेशनल ये मानता है कि मेरी कॉस्ट क्या है, ढाई लाख रुपए पर आवर, जबकि उसकी कॉस्ट है वन थाउजेंड रुपी पर आवर। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आपको ये पता होना चाहिए कि डेली रूटीन लाइफ में आपकी पर आवर कॉस्ट कितनी आती है, चाहे वो लमसम अमाउंट के जरिए आती हो या ओवरऑल मंथली सैलरी के आधार पर आती हो। आपको पर आवर कॉस्ट कैलकुलेट करना बहुत जरूरी है। बिजनेस ओनर भी इसी तरह से करते हैं कि पूरे साल में कितना बिजनेस किया डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ तो आ गया उनका पर डे अर्निंग, और पर डे अर्निंग को नंबर ऑफ आवर से जब डिवाइड कर देते हैं तो पर आवर अर्निंग आ जाती है। And the next, that is know the difference between assets and liabilities.
एक पर्सन जो अर्निंग करता है ना, उसको सेव करता है, सेव करने के बाद या तो इन्वेस्ट करता है या एसेट्स एंड लाइबिलिटीज खरीदता है। कई बार उसको ये पता ही नहीं होता कि जिस चीज़ पर वो इन्वेस्ट करने जा रहा है वो एसेट है या लाइबिलिटी। फॉर एग्जाम्पल, एक बिजनेस ओनर ने पैसा कमाया और कमाने के बाद एक गाड़ी खरीद ली। उसने अगर गाड़ी का इस्तेमाल अपने बिजनेस में किया है तो वो एक बिजनेस की एसेट है, लेकिन अगर उसने इस्तेमाल अपनी पर्सनल यूटिलिटी के लिए किया है तो वो एसेट नहीं फ्रेंड्स, वो एक लाइबिलिटी है, क्योंकि वो डेप्रिशिएटिंग एसेट के रूप में काम करेगी। हर वर्ष उसकी कीमत निरंतर घटती जाएगी और एक समय पर उसकी डेप्रिशिएट वैल्यू बहुत नॉमिनल हो जाएगी। मतलब हर वो एसेट जो आपकी संपत्ति में, आपकी वेल्थ में इजाफा करे, नेटवर्थ में इजाफा करे, उसको हम एप्रिशिएटिंग एसेट कहते हैं, और हर वो चीज़ जो आपकी नेटवर्थ को घटा दे उसको डेप्रिशिएटिंग एसेट कहते हैं या लाइबिलिटीज कहते हैं। तो आपको निर्णय करना होगा कि कौन-कौन सी एसेट्स हैं और कौन-कौन सी लाइबिलिटीज जो आपकी लाइफ में आपने इकट्ठी की हैं। And the next, calculate the number of hour when you buy something. जब आप कुछ भी चीज़ खरीदे ना, आपको ये निर्णय लेना हो कि ये चीज़ मैं खरीदूं या ना खरीदूं, ये चीज़ मेरे लिए महंगी या सस्ती है। फ्रेंड्स, किसी भी चीज़ का प्राइस ये निर्धारित नहीं करता कि वो चीज़ महंगी या सस्ती है। महंगी या सस्ती उस व्यक्ति के खरीदने की क्षमता पर निर्भर करता है कि उस व्यक्ति के लिए वो चीज़ महंगी या सस्ती, मतलब उस चीज़ को खरीदने के लिए जो मूल्य उसने चुकाया है उस मूल्य को चुकाने के बदले उसको कितने घंटे काम करना पड़ा। अगर आप ये कैलकुलेशन लगाएंगे तो आप आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगे वो चीज़ आपके लिए महंगी है या सस्ती, या वो चीज़ आपके लिए वर्थफुल है या नहीं। उदाहरण के लिए मान लीजिए एक एम्प्लॉय ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपये सैलरी पर जॉब करता है और एक महीने में पच्चीस दिन काम करता है, तो उसकी पर डे जो सैलरी हो गई वो लगभग पच्चीस हजार डिवाइड बाय पच्चीस, तो वो आ गई वन थाउजेंड रुपी पर डे। और एक दिन में अगर उसने दस घंटे काम किया तो उसकी जो कॉस्ट आ गई वो हंड्रेड रुपी पर आवर। अब मान लीजिए वो व्यक्ति पचास हजार का एक मोबाइल खरीदना चाहता है। अब पचास हजार का मोबाइल खरीदने के लिए उसकी जो इनकम है वो हंड्रेड रुपी पर आवर है। इसका मतलब उसने पाँच सौ घंटे की जो मेहनत है उससे कमाए हुए पैसे को उस मोबाइल फ़ोन में इन्वेस्ट कर दिया। आपको ये कैलकुलेट करना है कि क्या पाँच सौ रुपये के आ, की मेहनत के बदले जो प्राप्त पैसा हुआ है, क्या वो पचास हज़ार के मोबाइल फ़ोन की कीमत को वसूल कर सकता है? यदि हाँ तो वो आपके लिए सस्ता है, यदि नहीं तो आपके लिए बहुत महंगा है। इसीलिए दुनिया के समझदार लोग जो पैसे से पैसा बनाते हैं वो ज़रूर कैलकुलेट करते हैं कि उनके द्वारा खरीदी गई चीज़ उनकी नेटवर्थ के हिसाब से बेहतर है या नहीं, और उनके ज़रूरत के हिसाब से उनकी काबिलियत और योग्यता में इजाफा करती है या नहीं। यदि हाँ तो खरीद लेना चाहिए, यदि नहीं तो उसको कभी नहीं खरीदना चाहिए। और साथ-साथ अपने सोर्स ऑफ इनकम को ज़रूर फोकस करें, प्रयास करें कि आपका पैसा आपके लिए पैसा कमाए। जब आपका पैसा आपके लिए पैसा कमाएगा तो वो पैसा आपके पैसे में भी वृद्धि करेगा, और जब आप अपनी योग्यता में इजाफा करेंगे तो आप भी अपनी काबिलियत में इजाफा करने के साथ-साथ अपनी इनकम में इजाफा करेंगे, और जब दोनों चीज़ें साथ बढ़ेंगी तो आपके नेटवर्थ भी ज़रूर बढ़ेगी। इसके अलावा पैसे को लेकर आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है या कोई भी मान्यता आपके मन में है कि पैसे के हिसाब से मेरे ये विचार हैं, तो विचार हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।
बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।